आज का हम लोग ट्रेणिंग शेशन ले रहे हैं वो है हमारी ट्लीनिंग चेकलिस्ट फर किचन अभी हम लोग किचन में काम कर रहे हैं तो किचन में कौन-कौन काम कर रहा है शेफ हो गया जो भी आपके शेफ on duty हो गया दूसरे आपके जो यूटिलिटी वाले होंगे जो आपके बर्तन वगेरा धो रहे हैं तीसरे हो सकता है कि आप लोग ने हाउस किपिंग वाले रखने हो जो आपके फ्लोर को साफ करें तो तीन चार लोग मिलके आपके किचन में का हो जो सकता है कि आपके किचन के अंदर चार लोग काम करें हो फांच लोग काम करें हो थो हम को किचchn की च्र criticism कराкий ऐख के मैं इस ते आप मांलीजिये कोई सुबह। अब शाम वाले को कैसे पता चलेगा उसने क्लिनिंग करी है तो घर में कोई एक बंदा जाड़ू लगाता है तो पता लगाया लगाया क्योंकि वह उसकी रिस्पॉंसिबिल्टी है तो अगर हम लोग कॉमर्शल किचन में काम कर रहे हैं तो वहां पर इतना ज्यादा काम होता ह है यहां पर दस लोग आएंगे दिस लोग आंगे 250 लोग आएंगे 200 कषिपर खाके जाएंगे क्ठव सुड़ के आटMusik कर नियुक में कर तुक ही अगर एक दिन साफ नहीं करहें वहां तो आ देखोगी इतनी जयादा गंदऑ नहां चछेंगी 어गे ॕिन was about bacteria और आपए अर्छाब रहा है तो वेस्ट होगा वेस्ट हो एक नपड़ेगा तो घूंफिर के यही सारी कहानिय हो जातीए तो यह चीजे नहां हो और एक system बने तो इस प्रकार की जो kitchen की हम लोग अपनी जो checklist लगा देख क्लीनिंग चेक-लिस्ट हम छेपल रहे हैं यह भी हमारे कस्टमाइज हो जाती है कि क्या हमारे पास क्या-क्या equipment है क्या-क्या चीजे हम लोग यूज कर रहे हैं और कितने लोग हमारे वहां पर काम करें अब अलग-अलग जगे जाओगे ना मालली जह मैं बोलता हूँ कि कहीं पर मैं छोटे रेश्टोन में काम कर रहा हो हूँ बड़े हो इस री कि आप और रूल बना पड़ा है हर को इसाफ कर रहा है तु अब यहां पर सबसे पहले साइट का मतलब के सॉर्मेंट के इंदर साइट का मतलब के उस रेस्टोंक का नाम मैं मैं तो मैं इस का नाम फिल जाए तो रस्टोंन का नाम और शीन गया तो mı इरिया तो तो इना यहां पर फिर इंहां जैंट negatives का एक शीट है, एक मन्त में एक कागच है, इस कागच की चाहिए आप फाइल मना लीजिए या आप एक किचन के अंतर इसको प्रापरी लगा लीजिए तो जो बंदा क्लीन करेगा उस पर टिक मार देगा, बाद में जो आपके सिपरवाइजर है, मैनेजर है, शेफ है, जिसकी भ अगर आपने कुछ काम किया है, तो वह पता भी चलता है कि आपने काम किया है, आप इस पे यहाँ पर चार शिफ्ट है, मौर्णिंग, आफ्र इवनिंग, नाइट, अगर मैं बोलता है, इतना ज्यादा बिजी ओपरेशन है, जैसे बड़े-बड़े होटो जो खासकर कोफी अब होते हैं, आप पर मौर्णिंग में भी रहेगा बंदा, आफ्रून में भी रहेगा, इवनिंग, नाइट रहेगा, अब होते हमारे छोटा ओपरेशन है, मैं बलता हुए हमारे आपटेट से बारा से नौच लेगा, तो एक ही शिफ्ट है, उस शिफ्ट को आप चाहे आ आप यहां पर दालों के कंटेटर है, या फिर मेरे फ्रिजिस के अंदर कोई सौस रखी पड़ी है, बेन मेरी है, बेन मेरी के उपर के डखकन हो गया, आपने दाल रखी है, आपने मसाले रखें, उन सब के कंटेनर, तो कंटेनर भी हमको क्लीन करने है, अभी जैसे आप या आपने साइन कर देना है, दूसरा है आपके स्टोरेज रैक्स और कैबिनेट्स, कैबिनेट्स और रैक्स का मतलब क्याता है, जैसे अगर आप इजर देखोगे ना, तो हमारे रैक्स हैं या पर जिसमें हम लोग ने अपना समान स्टैक करके रखते है, वो हो गया, आप अब स्टैक कहा है कुछ अलमीरा जैसे हमारे पास होता है, अलमीरा का मतलब है, जहां पर आपके अपने समान रख आए, जिसको ओम लोग बहुत जाइगा तो उसको भी हमको क्लीन कर ना है, फिर हमारी वाल, अब वाल होगे जैसे हमारी गंदगी हो तो हम लोग जो हमारी कस्तमाइज सीज़ यहा पर 5 मिटे हैं सब बильно और ये बिढ़ को कि अबीस आप में पर आप को वेgoing कों बतानाई वो हम डला भी मैं आप लोग आप लोगों को जोईन कर आउय को पर्पारी आप साथ वो द्यंसimas in यह लेकर आए नहीं कि वह आपको बतानी है जब आप बताओ के तब इसको समझ आएगा इस चीज को आपको सबसे जादा दिखान रखना है इसके बाद इसमें नेक्स है आपका फ्लोर्स औंड ड्रेन फ्लोर हमारी यह पूरी की पूरी हमको क्लीन करवानी है इसके बाद हमार पानी हमारे पास है तो उनको बोलो कि इसको प्रॉपर्ली साबून पानी से ख्लीन करके लाओ अगर आप इसको रेगुलर क्लीनिंग पर उतने गंदे नहीं हो गए नहीं तो जब आप महीने में या हो गए नहीं न तो बाद में इतनी मोटी-मोटी परत जम जाएगी तेल की दुए की मत्टी की तो अभी स्टार्टिंग है तो शुरू से हमको वह चीज़े मेंटेन करके रख लेने हैं अभी कोई आएगा दो दिन के बाद क्लीनिंग के लिए उसको पता चलेगा कि हां फिर उसको बोलो जब भी आप क्लीन करते हो यहां पर इस पर ठीक मार तो उसकी दूटी बनगे नहीं तो किसी की डूटी नहीं बन पाएंगे इसके बाद आती हमारी वर्क टेबल क्लीन एंड संटाइब आपको जो भी वर्क टेबल है जैसे आज हमने सबके स्टेशन वाड़े यह आपका यह है तो आपकी रिस्पॉंसिबल्टी की जो आपका वर्किंग पर्दैति हैं तो जो सेम हो एंगे Folksन में ब कामती हो आ तो हम optimization की काम नहीं होती है अपको कम कैसे करें जब हम पता ही निए तो काम किसे करें तो हम लोग चॉपिंग बोर पे काम करेंगे आजा समा नीचे गिरेगा और जब गंदगी फैलती है पिर जब आप लोग ट्राइल बगरा में जाते हैं तो यह भी देखा जाते हैं कि आप कितनी सफाई से काम कर रहे हो तो सेम हमको उसको अपना पहुंचा मारना है जो हमारा स्प्री होता है और बाग में छोड़ देना से अब सबसे लास्ट में आगे और एक्क्यूपेंट क्लीन एंड सेंट है अब आपके स्टेशन पे जैसे मैं बोलता हूं कि मेरी पेंट्रिं के अंदर मेरा यहां पर क्या है मेरा ग्रिलर है ठीक है जी मेरा माइक्रोवेव है मेरा फ्रायर है तो यह प्रॉपर क्लीन होने चाहिए अब जिसे मेरे मैं बोलता हूं मेरे यहां पर डी फ्रायर है यह नहीं कि आप उसको हड टाइम क्लीन कर नहीं आपको शाम को तेल ठंडा करके चान के रखना है यह जो हमारी क्लीनिक सेपरेट का भी बात करेंगे उसको फॉलो करने बट जो उसको ऊपर का सर्फेस है माइक्रोव मैं बोल रहा हूं ठीक है आपके नाइफ होगे चॉपिंग उनको आपको कीन हमेशा करके रखना है तो यह फॉर्मेट जब जब आप करते जाओगे आपको टिक मारते जाना है पिर आपके जो यहां पे सीडीप होंगे शेफ होंगे उसको चेक कर लेंगे या कोई मैनेजर होगा अतुल होगा उसको चेक मार देगा यह काम हो गया तो यह इसमें क्या होगा कि आप लोगों को भी एक सेल्फ सैटिस्टेक्शन मिलता है कि मैं यह काम कर रहा हूं तो इसस से कि सारे के सारे प्रॉपर सिस्टम्स में रहें उस भी कोश्चन को कमेटर विजे दिरू लिखिएगा फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए जहिंगे